हिंदू धर्म में खरमास लगते ही शादियां स्थगित हो जाती हैं। खरमास खत्म होने के बाद जब मेष राशि में सूर्य का प्रवेश होता है, शहनाइयों की गूंज तभी सुनाई देती है। लेकिन इस बार ये गूंज ज़्यादा दिनों तक सुनाई नहीं देगी, क्योंकि पंचांग के अनुसार चार महीने में विवाह के लिए सिर्फ दस मुहूर्त हैं। खरगोन के ज्योतिषाचार्य पंडित पंकज मेहता ने बताया है कि खरमास लग चुका है। अब मेष राशि में सूर्य के प्रवेश होने के साथ ही मांगलिक कार्य प्रारंभ होंगे। नक्षत्रों के आधार पर देखें तो 18 अप्रैल से 26 अप्रैल तक विवाह के लिए शुभ मुहूर्त है। इसके बाद फिर दो महीने तक कोई मुहूर्त नहीं है।
विवाह जो मीन राशि यानी खरमास आरंभ होते ही विवाह जो है वो स्थगित हो गए, विवाह मुहूर्त नहीं हो है इसमें। अब जब मेष राशि में सूर्य का प्रवेश होगा उसके बाद में विवाह मुहूर्त होंगे और जो प्रवेश हो रहा है उसके बाद में जो विवाह संज्ञक जो नक्षत्र हैं उन नक्षत्रों के बाद अठारह अप्रैल जो है वो पहला मुहूर्त रहेगा और वहाँ से लेकर छब्बीस अप्रैल तक विवाह है। अट्ठाईस अप्रैल को तारा अस्त है, तो हमारे यहाँ शुक्र और गुरु के अस्त में विवाह इत्यादि कोई भी शुभ कार्य होते नहीं हैं। तो इस से विवाह तिथियाँ सीमित हैं। अभी 18 अप्रैल से 26 अप्रैल के बीच में जो तिथियाँ हैं, जिसमें 18 अप्रैल भी है, 20 अप्रैल है, 21 अप्रैल है, 24 अप्रैल है और 26 अप्रैल है और चौबीस अप्रैल भी है। और इसमें कोई कुछ लोग 28 अप्रैल को भी करेंगे, क्योंकि तारा अस्त का जो समय है उस हिसाब से प्रातःकाल विवाह संभव ऐसा करके करेंगे, लेकिन जो बाल वृद्धत्व मानते हैं वो लोग नहीं करेंगे। तो कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि 18 से 26 तक विवाह मुहूर्त रहेंगे अप्रैल के बाद तारा अस्त हो जाएंगे।
इसके बाद फिर अगला मुहूर्त।
इसके बाद में जुलाई में मुहूर्त है, तो विवाहोक्त नक्षत्र उदय के बाद में देखा है तो 11 जुलाई को मुहूर्त है, तो भी 11, 12, 13 और 14 जुलाई जो है वो हम रहेंगे।
local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।